Raveena Tandon की एक और बेहतरीन drama patna shukla movie release हो चुकी है, जिसके अंदर हमें एक बार फिर से बॉलीवुड में कोर्टरूम ड्रामा देखने को मिल रहा है, जहां पर हमें पहले बहुत सारी फिल्में कोर्टरूम ड्रामा के ऊपर देखने को मिल चुके हैं। जैसे कुछ फिल्मों में एक्शन होता है तो कुछ फिल्मों में कोर्टरूम ड्रामा के साथ कॉमेडी होती है। जैसे कॉमेडी के नाम पर आपने Jolly L L B court room drama film देखी होगी और सनी देओल की दामिनी मूवी भी एक बहुत ही बेहतरीन कोर्टरूम ड्रामा फिल्म थी, जिसके अंदर हमें एक्शन भी देखने को मिला था। तो patna shukla movie के अंदर कोर्टरूम ड्रामा के साथ में हमारे सामने क्या प्रेजेंट करते हैं, ये फिल्म कैसी है और किस मुद्दे पर बनाई गई है, चलिए बात करते हैं।
वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ प्रेस बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो बनाऊँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए और मुझे मोटिवेशन मिलता रहे इस तरह की वीडियो बनाने की। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले patna shukla movie की स्टोरी के बारे में बात करते हैं कि यह फिल्म कहानी कहाँ की है। तो patna shukla movie के अंदर हमें कहानी बिहार की दिखाई जाती है, जहां पर patna shukla मतलब कि रवीना टंडन एक हाउसवाइफ है और इसी के साथ में वह वकील भी है, पर उनके वकील का धंधा इतना अच्छा नहीं चल रहा है और वह अपनी वकालत से भी एक तरीके से भूल चुकी है। पर तभी उनके सामने एक बहुत बड़ा केस आता है। एक लड़की है दावा करते हैं कि उसके बोर्ड के अंदर साठ परसेंट मार्क्स आने चाहिए थे, पर उसको केवल तीस परसेंट मार्क्स दिए गए और वो फेल कर दिया गया है। वह अपनी कॉपी को कोर्ट के सामने फिर से खुलवाना चाहती है, पर स्कूल वाले वह उसकी कॉपी नहीं खोलना चाहते और कहते हैं कि इसने मेहनत ही कम की होगी। अब यह लड़की झूठ बोल रही है या फिर सच बोल रही है, आखिर बिहार के एजुकेशन सिस्टम में कौन सा गड़बड़ी चल रही है, यह हमें patna shukla movie के अंदर दिखाया जाता है। patna shukla फिल्म एक बहुत ही स्लो फिल्म है जो बहुत ही धीरे धीरे बढ़ती है, पर कंटेंट बहुत ही जबरदस्त है इस फिल्म के अंदर जो दिया गया है। बहुत ही कमाल की स्टोरी के साथ में फिल्म आगे बढ़ती है, जहां पर आखिरी वाला सस्पेंस तो आपका दिमाग खोलकर रख देगा और बहुत ही बेहतरीन ट्विस्ट हमें देखने को मिलता है। patna shukla movie में लीड कैरेक्टर के साथ जो जज होता है वह बहुत ही ज्यादा बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है और इसी के साथ में ट्विस्ट और टर्न भी बहुत ही कमाल के होने वाले हैं। इस फिल्म के अंदर ना ही कॉमेडी है और ना ही एक्शन। patna shukla movie केवल कोर्टरूम ड्रामा के ऊपर ही फोकस करती है और इस फिल्म के अंदर हमें केवल कोर्टरूम ड्रामा ही दिखाया जाता है। मूवी के अंदर हमें रवीना टंडन लीड रोल में देखने को मिलती है और उनका परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। वह एक हाउसवाइफ से लेकर एक कमाल के वकील बनने तक और बहुत ही बेहतरीन केस जीतने तक की कहानी हमें बहुत ही अच्छे तरीके से इस फिल्म के अंदर दिखाई जाती है, जो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इंगेज करके रख करेगी। और patna shukla movie में रवीना टंडन का परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा कमाल का है। जिसने स्टूडेंट का रोल प्ले किया है उसने भी नेवर गिव अप वाला एटीट्यूड आपके सामने रख दिया है, जो आपको देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा और पसंद करेंगे आप। अगर आप घर पर खाली बैठे हो और कोई फिल्म देखना चाहते हैं तो आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन होना बहुत जरूरी है। तो आप patna shukla movie को घर बैठे फ्री में देख सकते हैं, क्योंकि फिल्म ओ टी टी के ऊपर रिलीज हुई है और कमाल के कंटेंट के साथ में आपको जरूर एंटरटेन करेगी। और आपको patna shukla movie एक बार जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि फिल्म अच्छी है और फिल्मों को बनाया भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से गया है। और patna shukla की मूवी के अंदर केवल कोर्टरूम ड्रामा दिखाया गया है। अगर आप कोर्टरूम ड्रामा के फैन हो तो आपके लिए मूवी है और आपको ये मूवी जरूर वॉच करनी चाहिए।